नमस्ते दोस्तों, आज मैं बैठा बैठा ऐसे सोच रहा था कि ये जो कोरोना आज पूरे वर्ल्ड में फैला हुआ है, सारे देशों को उसने बंद कर दिया, poori dunia रुक गई है, तो ये अच्छा है या बुरा है? तो कुछ ऐसे विचार मेरे मन में आए जो मैं आपके साथ साझा करना चाहता हूँ। हो सकता है कि किसी जगह मैं गलत हूँ या विचारों में मतभेद होता ही है, हर जगह विचार मिलते नहीं हैं, लेकिन मेरे हिसाब से तो हमने जो अन्याय किया है प्रकृति के साथ, जो शोषण किया है, उसका ये एक बहुत अच्छे तरह से भगवान ने बदला लिया है। प्रकृति के साथ साथ हमने जो हमारे धर्म हैं, हमारे जितने भी तरह के पुराण हैं, उनका भी जो गलत मतलब निकाला है, जो पाखंडी लोग होते हैं, हर धर्म में पाए जाते हैं, कोई स्पेसिफिक किसी धर्म के बारे में नहीं कह सकता, जिनको लोगों ने अपना बिजनेस बना लिया था, उन सभी को इस बीमारी ने या इस छोटे से वायरस ने बिल्कुल तार तार कर दिया। मेरे हिसाब से कोरोना एक रीसेट बटन है, रीसेट फैक्ट्री सेटिंग होती है ना अपने मोबाइल में, सारी चीज़ें उड़ जाती, डिलीट हो जाती है, बिल्कुल फ़ोन नया हो जाता है। तो इस कोरोना ने भी ये रीसेट फैक्ट्री बटन दबा दिया है ऑल ओवर द वर्ल्ड, सारी चीज़ों का, हमारे इन्वायरमेंट को क्लीन करने का, हमारे रिलेशंस को सही करने का, हमारी बिजनेस के तरीके को चेंज करने का, हमारा धर्म को लेके जो andhwishwas हैं उनको साफ़ करने का। अब आप बोलेंगे धर्म को लेकर andhwishwas क्या है भैया? बात धर्म की नहीं होती है, अभी किसी भी धर्म की नहीं हो रही है। तीन चीज़ें हैं जो सिर्फ एक आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। तीन चीज़ें हैं जो इंसान के हाथ में अभी भी नहीं है और ना कभी भविष्य में आ सकती है। जन्म, मरण और परण। जन्म आप समझ गए होंगे, कोई भी बच्चा जन्म लेता है वो किस समय पैदा होगा, किन परिस्थितियों में पैदा होगा, कैसा पैदा होगा। साइंस ने बहुत डेवलपमेंट कर लिया है, काफ़ी आगे पहुंच गई है, बट स्टिल हंड्रेड परसेंट अभी भी हमारे हाथ में नहीं होता है। जन्म अभी भी भगवान के हाथ में ही है। मरण बताने की ज़रूरत ही नहीं है। आप कितना भी पैसा कमा लें, कितना भी अमीर हों, कोई सी भी सुविधाएं आप ले लें, लेकिन आप एक सांस भी एक्स्ट्रा नहीं खरीद सकते हैं। मरण ये आपके हाथ में नहीं है। तीसरा परण। परण मतलब शादी। शादियों में किसकी शादी किसके साथ तय होके आई है इस पूरे इतने बड़े यूनिवर्स में, इतने बड़े ब्रह्मांड में, ये कोई, कोई नहीं कह सकता शुरुआत से। ठीक है, अब मेरा एक सवाल था या एक मेरे मन में एक चीज़ आ रही थी बार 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 कि अब इन परिस्थितियों में क्या हो रहा है? जो हमारे धर्म से रिलेटेड चीज़ें हैं या जो पाखंड हैं या जो अंधविश्वास कह सकते हैं उसको, द प्रॉपर वर्ड इज़ andhwishwas in my sense, क्योंकि मैं इन चीज़ों में थोड़ा कम विश्वास करता हूँ। मैं थोड़ा साइंस और इन चीज़ों में जिसके पीछे रीजंस होते हैं, जिसके पीछे लॉजिक होता है, वो चीज़ मैं मानता हूँ। हाँ तो भाई जन्म, अब जब बच्चा पैदा होता है तो कई सारी रूढ़िवादिताएँ होती हैं। बच्चे को ये करो, बच्चे को ये ताबीज़ पहनाओ, बच्चे को उस देवरे लेके जाओ, बच्चे को उस मंदिर में लेके जाओ, नहीं तो बच्चा स्वस्थ नहीं रहेगा, भगवान का आशीर्वाद नहीं होगा उसके ऊपर, उसको ये करो वो करो, गंडे ताबीज़ जमाने भर के ये सब चीज़ें होती हैं। तो क्या हुआ भाई, आज बच्चे पैदा नहीं हो रहे हैं क्या? जब से लॉकडाउन हुआ है, जब से कोरोना चल रहा है, तब से बच्चे पैदा हो रहे हैं ना, स्वस्थ हो रहे हैं, हष्ट पुष्ट तंदुरुस्त हो रहे हैं, जैसे होते थे पहले, आज से एक हज़ार साल पहले, आज से पाँच सौ साल पहले, आज से छः साल पहले, आज से एक साल पहले, आज से चार महीने पहले, आज से दो महीने पहले, आज भी वही स्थितियों में बच्चे पैदा हो रहे हैं। क्या हो रहा है? उनसे जुड़ी जो अंधविश्वास की चीज़ें हैं उन सब का क्या हुआ? आज आप उनको कहीं पे मंदिर ले जा नहीं पा रहे हैं, किसी दरगाह ले जा नहीं पा रहे हैं, किसी गुरुद्वारे ले जा नहीं पा रहे हैं, किसी चर्च ले जा नहीं पा रहे हैं, तो क्या होता है? परमपिता परमेश्वर का आशीर्वाद उन बच्चों पे कम हो गया क्या? नहीं हुआ ना। बच्चों को जो चाहिए वो हमने खुद ने छीन लिया था उनसे। उन्हें एक स्वच्छ धरती, एक साफ हवा चाहिए थी सांस लेने के लिए, वो हमने ख़राब कर दी थी, पॉल्यूट कर दी थी, सब ख़त्म कर दिया था। तो कोरोना ने क्या किया? सब साफ़ कर दिया ना। बच्चे को जो चाहिए, जो हमने उनसे छीना, जो हम नहीं दे पा रहे थे, वो कोरोना ने दे दिया। कोरोना अच्छा है भैया, बहुत अच्छा है। तुम ऐसा करोगे, हम सब ऐसा करेंगे इस अर्थ के साथ, ऐसा ही होना है। बट स्टिल कुछ अच्छा ही है इसमें। आप अच्छाइयाँ भी देखो और इस चीज़ से सबक लो कि हमें आगे हमारे भविष्य में हमारे बच्चों के लिए क्या करना है और क्या छोड़ के जाना है उनके लिए। हमें जो मिला था हमने उसको शोषित कर लिया, शोषण कर लिया उसका, हमने यूज़ नहीं किया उसका, मिसयूज़ किया है, दुरुपयोग करा है हर एक चीज़ का जो हमें मिली है। लेकिन ये रीसेट हो गया है, वापस सब कुछ रीसेट हो गया है। सब आप देखो पूरी वर्ल्ड में न्यूज़ आ रही है, एनवायरनमेंट क्लीन हो गया है, ओजोन लेयर 97 परसेंट तक हील हो चुकी है। कैन यू बिलीव इट? जो इतने सालों में नहीं हुई है, जो ओजोन ख़राब होती जा रही थी दिन पे दिन, 97 परसेंट रिपेयर हो गई है भैया। कैसे हुई है? पॉल्यूशन ख़त्म हो गया है। अब दूसरी चीज़, ये इंटरेस्टिंग टॉपिक है, मरण। इस चीज़ को लेके हमारे पंडितों ने, मौलाओं ने दूसरे समाजों में सबसे ज़्यादा अंधविश्वास फैलाया हुआ है।
भैया कोई आदमी मर गया, आप ये करो, पिंडदान करो, नहीं तो उनकी आत्माओं को शांति नहीं मिलेगी, भटकती रहेंगे इधर से उधर। करियावर कराओ, गाँव में खाना कराओ, सब लोगों को खाना खिलाओ, पूरा गाँव जिमाओ, कपड़े बांटो। क्यों भाई? जिसको जाना था चला गया, परमात्मा में विलीन हो गया वो। अब ये सब चीज़ें करने से क्या होगा? कुछ होगा क्या? इसका मतलब ये है कि अभी पिछले एक दो महीनों में जिनकी डेथ हुई है, किसी भी रीज़न से, चाहे कोरोना से, हार्ट अटैक से, नेचुरल डेथ, एक्सीडेंट, कुछ भी हुआ है, जिनकी डेथ हुई है वो बेचारे क्या होगा? उनको तो कभी स्वर्ग मिलेगा ही नहीं। उनकी आत्मा तो भूत बन के भटकती रहेंगी यहीं पे ही। ऐसा होता है क्या? रीस्टोर फैक्ट्री, ठीक है, अपने andhwishwas को साफ करो। सरकार ये कब से इन रूढ़िवादिताओं को हटाना चाह रही थी कि आप मृत्यु भोज मत करो, किसी काम का नहीं है, करियावर मत करो, किसी काम का नहीं है, फालतू के आडंबर ढोंग ढकोसले कुछ भी मत करो। एक व्यक्ति, एक परिवार का जना या कोई भी आज जो हमें छोड़ के गया है, उसकी संवेदनाएं हमारे पास होती हैं, हमें दुख होता है कि वह हमें छोड़ के चला गया, लेकिन उसके पीछे से ये सब चीज़ें जो होती है जिनका कोई अर्थ नहीं है, जिनके कोई तर्क नहीं है, सिर्फ कुतर्क हैं, उनको रोकने का टाइम है। आप समझो, ये तो प्रैक्टिकल हो चुका है ना। अब सारे पंडित और ये इस पर काफ़ी बहस करेंगे, काफ़ी आर्ग्यूमेंट्स, काफ़ी नेगेटिव रिप्लाईज, काफ़ी नेगेटिविटी आएंगी इस चीज़ को लेके, लेकिन सब चीज़ें तर्क से, से सॉल्व नहीं होती है। अगर हर चीज़ें तर्क से सॉल्व हो जाती तो डिस्कशन होता ही नहीं, प्रैक्टिकल चीज़ें होती ही नहीं। There is a vast difference between argument and discussion, ये लोगों को नहीं पता है। आप कर लो तर्क, अब क्या करोगे बताओ, क्या तर्क करेंगे इसके लिए कि अब जो मृत्यु भोज नहीं हो रहा उनकी आत्माओं का क्या होगा भाई? कोई पंडित हो तो जवाब दे। सब इसको होता ही नहीं। ये सब चीज़ें, ये जो विसंगतियां हैं, ये बहुत पुराने ज़माने से चली आ रही हैं। जितने भी धर्म गुरु हुए हैं जिन्होंने गलत तरह से धर्म को प्रस्तुत किया है, परोसा है, उनका खुद का बिजनेस बनाने के लिए, ये सब उन लोगों की चीज़ें थी। भैया आज अगर किसी के घर में कोई दुखद समाचार है, किसी की डेथ हुई है, आप हाथ जोड़ो, भगवान से प्रार्थना करो कि उनकी आत्मा को शांति दें। जो भी क्रिया और ये सब होती छोटी मोटी उसको करके क्लियर करें। उनका, उनको जो भी है मुखाग्नि देनी है, जलाना है, दफनाना है, वो सब करें। लेकिन ये जो मीनिंगलेस चीज़ें हैं, खाना कराना ये वो, इस, इससे कोई मतलब नहीं है। इस चीज़ों को अब छोड़ने का समय आ गया है, समझने का समय आ गया है। आप इन सब चीज़ों को समझिए। तीसरी चीज़, मैंने पहली बताई थी जन्म, दूसरा मरण, तीसरा परण, शादी। शादी अब ये एक बिल्कुल हटके टॉपिक हो गया, ये खुशी का मौका हो गया है। आप खुशी के टाइम पे कुछ भी करो, कितना भी पैसा लुटाओ, कितने भी गेस्ट को बुलाओ, पूरा गाँव जिमाओ, ये एक अलग टॉपिक हो जाता है, बिल्कुल अलग टॉपिक हो जाता है। लेकिन शादी में क्या होता है, शादी आजकल सिर्फ आपका फाइनेंशियल पावर, पॉलिटिकल पावर और सोशल पावर, इन तीन चीज़ों का दिखावा और शक्ति प्रदर्शन बन के रह गया है। आज भाई शादी हुई है, अरे यार उसने तो चार करोड़ की शादी करी है, अच्छा उसके यहाँ पे थी शादी, ओहो उसने पंद्रह करोड़ रुपए लगाए हैं, बड़े बड़े नेता आए थे उसकी शादी में, ये आया था वो आया था, ये सब चीज़ें रह गई हैं। लेकिन जो मूल उद्देश्य है शादी का वो क्या है? दो आत्माओं का मिलन, दो लोगों का संयोग, दो लोगों का मिलना, आपस में जीवन साथी बनना, ये चीज़ होती है शादी, जिसको रीति रिवाज धर्म के हिसाब से हम अगर करें तो सिर्फ एक पंडित की आवश्यकता होती है जो सिर्फ एक छोटे मोटे कुछ मंत्र करके शादी करा सकता है। पंडित शादी ना भी कराए तो भी आप कोर्ट में एक सिग्नेचर करते हैं, उससे भी आप वैवाहिक ही काउंट होंगे। और ये कहीं कहीं नहीं लिखा हुआ है या कहीं प्रैक्टिकली पॉलिटिक पॉलिटिकली किया मतलब किसी भी तरह से प्रूव नहीं है कि अगर आपने शादी कोर्ट मैरिज करी है या हिंदू रीति रिवाज से करी है या आर्य समाजी विधि से करी है या मुस्लिम पद्धति से करी है या और किसी पद्धति से करी है तो आपकी शादी बहुत टिकाऊ होगी, बहुत सुखी जीवन होगा। ना भैया ना, ये सब नहीं होता है। विचार मिलने चाहिए दो लोगों के, बस ये शादी होती है। तो अब क्या हुआ, ऐसे टाइम पे अब जिन लोगों की शादी हो रही है या गवर्नमेंट जिनको परमिशन दे रही है कि भाई फैमिली मेम्बर्स मुश्किल से बारह पंद्रह जने मिलके आप शादी करा दो, इन परिस्थितियों में अगर शादी हो रही है, आप इनवाइट नहीं कर पा रहे हो, ज़्यादा लंबा तामझाम नहीं कर पा रहे हो, इतने सारे जो रीति रिवाज देना लेना ये सब चलता है ये नहीं कर पा रहे हो, तो उससे क्या होगा, आपकी शादी सक्सेसफुल नहीं होगी। हम्म? नहीं होगी क्या? होगी ना। ये सिर्फ चीज़ें होती हैं उन दोनों लोगों के बीच में जिनमें शादी हो रही है। तो अब आप बताइए मुझे, कोरोना अच्छा है या बुरा है? इसने हमारे सारे andhwishwas ख़त्म कर दिए। विश्वास के साथ कोई खिलवाड़ नहीं हुआ है, विश्वास वहीं का वहीं है, सिर्फ andhwishwas ख़त्म किया है इसने। तो मेरा ये मानना है कोरोना बहुत अच्छा है। आप समझो, इन परिस्थितियों में सिर्फ घर पे बैठो मत, लेकिन ये जो परिस्थितियां हैं इनमें क्या-क्या बदलाव हो गए देश और दुनिया में, हमारे पर्सनल थिंकिंग में, हमारे बिजनेस में, हमारे रीति रिवाजों में, हमारे धर्मों में, ये क्या बदलाव है। हम पहले क्या करते थे और आज क्या कर रहे हैं, पहले हम क्या नहीं कर पाते थे आज क्या कर पा रहे हैं, आज क्या कर पा रहे हैं और पहले वो करते थे, ये सारी चीज़ों का अवलोकन करें और आप देखें, खुद समझें कि हम, हमें विश्वास करना चाहिए या andhwishwas करना चाहिए।
मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कहीं भी कि कोई भी धर्म गलत है, लेकिन धर्म को जिनने बिज़नेस बनाया वो गलत है, जो उससे पैसा कमाते हैं वो गलत है। आप सुबह उठ के भगवान के सामने हाथ जोड़िए, अच्छे मन से काम पे लग जाइए, दैट्स ऑल. यही धर्म है। किसी के साथ बुरा मत कीजिए, सबका भला कीजिए, दैट्स ऑल. यही धर्म है। धर्म ये थोड़ी बोलता है कि किसी की डेथ हो गई है तो आप पूरा गांव जिमाओगे, शादी है तो 101 पंडितों को बिठा के यज्ञ करवाओगे। ये धर्म कभी नहीं बोलता है। गलत तरीके से प्रस्तुत की हुई चीज़ें हैं। तो अब आप ये बताइए, इन परिस्थितियों में जो बच्चे जन्म ले रहे हैं उनका क्या होगा? क्या उनके ऊपर भगवान का आशीर्वाद नहीं होगा? क्या उन्हें यहाँ पर जीने का हक नहीं है? जिनकी मृत्यु हो रही है उनका क्या होगा? क्या उन्हें स्वर्ग नसीब नहीं होगा? उनकी आत्मा भटकती रहेगी? या जिनकी शादियाँ होंगी उनका क्या होगा? क्या उनके संबंध लंबे समय तक नहीं टिकेंगे, तलाक हो जाएंगे क्या? हुँ? कुछ नहीं होगा। जैसा चलना है वैसा ही चलेगा। सिर्फ जो साफ़ हुआ है ना, वो कचरा साफ़ हुआ है। So I request you all कि जो कचरा साफ़ हुआ है ना, इसको साफ़ रहने दें। चल रही है, सब कुछ चीज़ चल रही है, पहले से ज़्यादा अच्छे तरह से चल रही है, इसे चलने दें। जो andhwishwas हट गया है उसे जाने दो। अब समझने का टाइम आया है कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है। So I request you all कि आप इस चीज़ को समझें और इम्प्लीमेंट करें। Thank you very much.